नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मेरा नाम है सुजीत पांडे, आप सभी का स्वागत है। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पोलियो रोग निम्नलिखित में से किस प्रकार के जीव के कारण होता है? तो पोलियो रोग होता है आपका विषाणु के कारण। ऑप्शन नंबर डी विषाणु यहां पर सही आंसर है। कंजक्टिवाइटिस मुख्य रूप से डैश से संबंधित एक संक्रमण है। तो कंजक्टिवाइटिस जो होता है वो आंख से संबंधित संक्रमण है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। किस व्यक्ति को 20वीं सदी का डार्विन कहा जाता है? तो 20वीं सदी का डार्विन कहा जाता है अर्नस्ट मेयर को। Option number D Ernst Mayr सही आंसर है। मगरमच्छों में डैश हार्ड चैम्बर होते हैं। तो हृदय के चैम्बर मगरमच्छों में होते हैं चार। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। यूडर्मा मैकुलम चित्तीदार को दिया गया नाम क्या है? तो यूडर्मा मैकुलम चित्तीदार को दिया गया नाम है आपका चमगादड़ को यह नाम दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी चमगादड़ को यूडर्मा मैकुलम चित्तीदार बोला गया है। मक्का और गन्ने के तने के निचले सिरे से बाहर आने वाली सहायक जड़ों को क्या कहा जाता है? तो मक्का और गन्ने में जो सहायक जड़ निकलती है उसको अवस्तंभ जड़ कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। निम्नलिखित में से किसे पादप जगत के उभयचर के नाम से जाना जाता है? तो पादप जगत का उभयचर ब्रायोफाइट्स, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। विटीकल्चर डैश को संदर्भित करता है। तो विटीकल्चर आपका अंगूर की खेती को संदर्भित करता है। किसी व्यक्ति के लिए फर्श से पेंसिल उठाने जैसी गतिविधियों को संभव करने के कार्य में मस्तिष्क का कौन सा भाग हिस्सा करता है? फर्श पर पड़ी पेंसिल आप हाथ से उठाएंगे तो जो है अनुमस्तिष्क इसमें सहायक करता है, सेरिबेलम। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। शैवाल के वर्गीकरण के संबंध में फियोफाइसी के सदस्यों में आमतौर पर डैश का नाम आता है। तो फियोफाइसी ये वर्ड देखिए, ये मैं हाईलाइट कर देता हूं, भूरे शैवाल, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा फियोफाइसी के लिए। ल्यूकेमिया डैश का कैंसर है, तो ल्यूकेमिया रक्त का कैंसर कहलाता है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मानव हृदय की शारीरिक रचना से संबंधित है? तो महाधमनी मानव हृदय की शारीरिक रचना से संबंधित है। वर्गिकी संवर्ग के संदर्भ में स्तनपायी या मैमेलिया शब्द एक क्या है? तो मैमेलिया एक वर्ग है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, मैमेलिया वर्ग होता है। एक स्वस्थ व्यक्ति के प्रत्येक डैश एम एल रक्त में 12 से 15 ग्राम हीमोग्लोबिन होता है। तो आपके 100 एम एल रक्त में 12 से 15 ग्राम हीमोग्लोबिन होता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा।
बैक्टीरिया, वायरस, कवक, प्रोटोजोआ, कृमि आदि जैसे जीवों को क्या कहते हैं जिनके कारण मनुष्य में रोग होते हैं? तो इन सभी जीवों को रोगाणु कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए रोगाणु सही आंसर है। मनुष्य के हृदय की अलिंद की दीवार एक बहुत ही महत्वपूर्ण पेप्टाइड हार्मोन का स्राव करती है। वह हार्मोन कौन सा है? तो आलिंद की दीवार में हाईलाइट कर रहा हूं ये, ये कौन सा स्राव करती है हार्मोन का? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका ए एन एफ हार्मोन, जिसको आप पेप्टाइन हार्मोन भी बोलते हैं, का स्रावन करती है। इंसुलिन की कमी के कारण निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी होती है? तो इंसुलिन की कमी के कारण आपको मधुमेह, जिसको आप डायबिटीज मेलिटस बोलते हैं, होती है। निम्नलिखित में से पौधे के किस हिस्से में विभेदित काय नहीं होता? तो पौधे के किस हिस्से में विभेदित काय नहीं होता? सही आंसर हो जाएगा Thallophyta, option number A right answer है। मानव शरीर का निम्नलिखित में से कौन सा भाग रक्त द्वारा शरीर के शेष भागों से लाई गई कार्बन डाइऑक्साइड का निष्कर्षण करता है? तो वायु कोशिका, जिसको एल्वियोली कहा जाता है, वायु कोशिका, ये जो है ये रक्त द्वारा शरीर में जो शेष भागों से लाई गई कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसका निष्कर्षण करता है। सभी जीवों में पोषण की प्रक्रिया में पहले चरण के दौरान ग्लूकोज के छह कार्बन अणुओं में से विघटित हुए तीन कार्बन अणुओं को क्या कहा जाता है? तो छह में से जो तीन कार्बन अणु विघटित होते हैं उनको क्या कहा जाता है? उनको कहा जाता है पाइवेट। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। कुछ कुछ क्वेश्चन आपको बहुत ही टफ लग रहे होंगे, लेकिन ये प्रश्न एग्जाम में आए हुए हैं तो इनको भी याद करना पड़ेगा आपको। टफ हैं, यही स्कोरिंग कराएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा नेत्र विकार मंद दृष्टि या लेजी आई के नाम से जाना जाता है? तो लेजी आई या मंद दृष्टि बोल जा, बोला जा, एम, एम्ब्लियोपिया, एम्ब्लियोपिया को लेजी आई का नाम दिया जाता है। मानव शरीर में थायराइड ग्रंथि के पीछे कितनी पैराथायराइड ग्रंथियां होती है? तो थायराइड ग्रंथि के पीछे चार पैराथायराइड ग्रंथियां होती हैं। किस रक्त समूह को सर्वग्राही कहा जाता है? तो ए बी पॉजिटिव को सर्वग्राही कहा जाता है। ए बी पॉजिटिव को सर्वग्राही कहा जाता है। छोटी आंत की भीतरी दीवार मतलब आंतरिक भित्ति में हजारों उंगलियों के आकार की अधोसंरचनाएं पाई जाती हैं, इन्हें क्या कहा जाता है? तो इनको कहा जाता है आपका option number C villi. Option number C राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन हृदय से गुर्दों तक रक्त पहुंचाती है? तो हृदय से गुर्दों तक रक्त पहुंचाने का जो काम होता है वो होता है आपका वक्र धमनी का। यहां पर ऑप्शन नंबर आपका डी सही आंसर हो जाएगा। वक्र धमनी जो है हृदय से गुर्दों तक रक्त पहुंचाती है। किसी पौधे के किस भाग में मेसोफाइल कोशिकाएं पाई जाती हैं? तो मेसोफाइल कोशिकाएं आपकी पत्तियों में पाई जाती हैं। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। थायमीन की कमी से डैश रोग होता है, तो थायमीन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। ऑप्शन नंबर डी आपको दिख गया होगा नीचे ही, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, ल्यूकोपेनिया क्या होता है? तो ल्यूकोपेनिया आपका श्वेत रक्त कोशिकाओं में असमा जो है असामान्य कमी, सफेद रक्त कोशिकाएं आपके शरीर में डब्ल्यूबीसी कम हो जाएं तो उससे आपको ल्यूकोपेनिया कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अनानास एक डैश है, आपको आंसर दिख गया है। तो अनानास आता है एक मरुद्भिद के तौर पर, ऑप्शन नंबर डी मरुद्भिद यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। स्वपोषी जीवों की कार्बन और ऊर्जा संबंधी आवश्यकताएं डैश की प्रक्रिया द्वारा पूरी होती हैं। तो स्वपोषी जीवों की कार्बन और ऊर्जा संबंधी जो आवश्यकताएं होती है ना, वो पूरी होती है प्रकाश संश्लेषण के दौरान। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। वह नली है जो मूत्र को किडनी से मूत्राशय तक ले जाने का काम करती है, तो उस नली को कहा जाता है आपका मूत्रवाहिनी। यहां पर ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा, मूत्रवाहिनी। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है कशाब बाल जैसी संरचनाएं हैं जो निम्नलिखित में से किस जीव में चालन उपांगों के रूप में कार्य करती हैं? तो कशाब, इसको फ्लेगेला बोला जाता है, तो ये जो है सही आंसर हो जाएगा, ये होती है आपकी जीवाणुओं में। ऑप्शन नंबर बी जीवाणु सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी प्रोटोजोआ के कारण होती है? तो प्रोटोजोआ के कारण आपकी कालाजार बीमारी होती है, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, विशेष रूप से निर्मित टैंकों और तालाबों में मछली प्रजनन को डैश के नाम से जाना जाता है, तो इसको बोला जाता है फिशिकल्चर, जिसमें आप विशेष रूप से निर्मित टैंक और तालाब में मछलियों की खेती करते हैं, मछलियों का पालन करते हैं। सामान्य सर्दी और इन्फ्लुएंजा फ्लू के लिए कौन सा सूक्ष्मजीव जिम्मेदार होता है? तो इन सब के लिए वायरस या विषाणु जिम्मेदार होता है, आपको जो सामान्य सर्दी और इन्फ्लुएंजा फ्लू होता है। शर्करा बनाने के लिए पादप कोशिका का कौन सा भाग सूर्य का प्रकाश ग्रहण करता है? तो पादप कोशिका का क्लोरोप्लास्ट सूर्य का प्रकाश ग्रहण करता है और शर्करा बनाता है। किस संघ में जीवों के संयुक्त पैर होते हैं, खंडों से जुड़े होते हैं? तो संयुक्त पैर आपका जो संधिपाद में होते हैं, ऑर्थोपोडा या संधिपाद, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं निम्नलिखित में से किस प्राणी जगत में पाई जाती हैं? तो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं मोनेरा प्राणी जगत में पाई जाती है, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। निम्नलिखित में से किस प्रकार के जीवों में खुला परिसंचरण तंत्र होता है? तो खुला परिसंचरण तंत्र मोलस्का में होता है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। प्रोटीन्स कितने अमीनो एसिड से मिलकर बने होते हैं? तो प्रोटीन जो होते हैं वो 20 अमीनो एसिड से मिलकर बने होते हैं, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे पूछा गया है, चलिए आप एक काम करिए, आपको वे पांच समूह कौन से हैं जिनमें पादपों को विभाजित किया गया है? आपका जो ऑप्शन है वो बी और सी, ए बी सी में से कोई एक है। तो वो पांच जो समूह हैं वो हैं आपके थैलोफाइट्स, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। ये पांच हैं जिनमें जो है आपका पादपों या पौधों को विभाजित किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा मानव शरीर का उत्सर्जक अंग है? तो मानव शरीर का उत्सर्जक अंग आपका त्वचा है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा त्वचा। निम्नलिखित में से कौन सा अंग आहार नली का भाग नहीं है? तो आहार नली का भाग आपका यकृत और अग्नाशय नहीं है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है, यकृत और अग्नाशय। निम्नलिखित में से कौन सा बैक्टीरिया समूह है जो मानव आंतों में पाया जाता है, जिसकी पानी में उपस्थिति रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीवों द्वारा संदूषण को इंगित करती है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका कॉलीफॉर्म, ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। सिनो आर्ट्रिय आर्ट्रिनल नोड में स्थित होता है, तो सीनो आर्ट्रियल नोड में स्थित होता है। ये कहाँ स्थित होता है? ये होता है आपका हृदय में स्थित। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। सिनो आर्ट्रियल नोड हृदय में स्थित होता है। अवसाद एक विकार है, तो अवसाद एक मनोदशा संबंधी विकार है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। डैश में हरकत एक पेशीय पाद की सहायता से होती है, तो घोंघे में हरकत जो होती है, घोंघा आपने देखा होगा, उसमें पेशीय पाद की सहायता से, मस्कुलर फीट की सहायता से हरकत होती है। निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशीय जीव नहीं है? तो स्पाइरोगाइरा ये एक कोशीय जीव नहीं है। आप प्रसिद्ध बिग बैंग थ्योरी किस मुख्य सिद्धांत पर आधारित होती है? तो बिग बैंग थ्योरी जो रहती है, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, वो किस सिद्धांत पर आधारित रहती है? ऑप्शन नंबर बी डॉपलर प्रभाव पर आधारित रहती है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। भाखड़ा नांगल बाँध किस वर्ष बना था? तो भाखड़ा नांगल बाँध उन्नीस में बना था। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। पार्थिव ग्रह कौन कौन से कहलाते हैं? तो पार्थिव ग्रह कहा जाता है बुध ग्रह, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, इनको कहा जाता है पार्थिव ग्रह। गंगा नदी निम्नलिखित में से कहाँ डेल्टा बनाती है? तो गंगा नदी का डेल्टा बनता है सुंदरवन में। ऑप्शन नंबर बी सुंदरवन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी का जुड़वा ग्रह कौन सा है? तो पृथ्वी का जुड़वा ग्रह शुक्र ग्रह को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो कृष्णा नदी पर स्थित है नागार्जुन सागर परियोजना। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह जल में तैरता हुआ प्रतीत होता है? तो जल में तैरता हुआ प्रतीत शनि ग्रह, ऑप्शन नंबर डी शनि ग्रह राइट आंसर हो जाएगा। सबसे ज्यादा एस्बेस्टस कहाँ पाया जाता है? तो सबसे ज्यादा एस्बेस्टस होता है कनाडा में। ऑप्शन नंबर ए कनाडा यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। पृथ्वी के सूर्य के अलावा सबसे नजदीक तारा कौन सा है? तो सूर्य के अलावा प्रॉक्सिमा सेंचुरी सबसे नजदीकी तारा है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। भारत में हरित क्रांति कब लागू हुई थी? तो भारत में हरित क्रांति जो है वार्षिक योजना 1966-1969 में, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा।
चिलगोजा किस पेड़ से प्राप्त होता है? तो चिलगोजा आपके चीड़ के वृक्ष से प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर है। कॉफी किस क्षेत्र का पौधा है? तो कॉफी जो है उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में होता है, होती है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर कॉफी के लिए सही आंसर है। सन बेल्ट संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए किस लिए प्रसिद्ध है? तो जो सन बेल्ट है वो फेमस है औद्योगिक क्षेत्र के लिए। ऑप्शन नंबर बी औद्योगिक क्षेत्र के लिए सन बेल्ट फेमस है संयुक्त राज्य अमेरिका में। राजस्थान में वर्षा क्यों कम होती है? तो वहां का जो रीजन है, क्योंकि वहां स्थित अरावली पर्वत मानसून हवाओं के समानांतर होता है, इसलिए जो है वहां पर वर्षा कम होती है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। टाइटन किस ग्रह का उपग्रह है? तो यहां पर टाइटन जो है वो शनि का उपग्रह है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। टाइटन शनि का उपग्रह है। कमेंट करके बताइए सबसे ज्यादा उपग्रह किस ग्रह के हैं? सबसे ज्यादा उपग्रह किस ग्रह के हैं? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। निम्नलिखित में से किस मिट्टी को सबसे कम जोतने की आवश्यकता होती है? तो सबसे कम काली मिट्टी को जोतने की आवश्यकता होती है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। उस सागर का नाम बताइए जिसकी सीमा तीन महाद्वीपों को छूती है। तो भूमध्य सागर है जिसकी सीमा तीन महाद्वीपों को छूती है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा, भूमध्य सागर। भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? जो लैंडलॉक है, तो भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है आपका विशाखापट्टनम बंदरगाह, जो कि लैंडलॉक है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। हिमपात कब होता है? यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से, तो हिमपात जो होता है वह जब पानी की जो बूंदें होती हैं जमीन पर गिर गिरकर जम जाती हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। पानी की बूंदें जमीन पर गिरकर जम जाएं तो हिमपात होता है। Option number A right answer है। जब समुद्र से ध्रुव की ओर बढ़ते हैं तो लवणता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो समुद्र से आप जाएंगे और ध्रुवों की ओर बढ़ेंगे तो लवणता घटती है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। पनामा नहर किसको जोड़ती है? तो पनामा नहर अटलांटिक और प्रशांत महासागर, इन दोनों को जोड़ती है पनामा नहर, अटलांटिक और प्रशांत महासागर को। भारत में वर्षा किस कारण से नहीं होती है? तो भारत में जो वर्षा होती है वो चक्रवाती और प्रतिचक्रवाती दोनों कारण से नहीं होती, तो ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। ओजोन परत किस स्तर में पाया जाता है? तो ओजोन परत आपका यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें से 30 से लेकर 50 किलोमीटर तक, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। डोल ड्रम क्या है? तो डोल ड्रम एक विषुवत रेखा के दोनों तरफ 5 डिग्री उत्तर व दक्षिण तक होता है। ऑप्शन नंबर सी डोल ड्रम के लिए यहां पर सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा जिला अंतरराष्ट्रीय सीमा से मिलता है? तो अंतरराष्ट्रीय सीमा से यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं आपको इस क्वेश्चन में सही आंसर हो जाएगा आपका कठुआ जिला, ऑप्शन नंबर ए कठुआ जिला अंतरराष्ट्रीय सीमा से मिलता है।
सीन नदी निम्नलिखित में से किस नगर के निकट होकर बढ़ती है? तो सीन नदी जो है निकट है पेरिस के, ऑप्शन नंबर सी पेरिस यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। भारत की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित सड़क कौन सी है? तो भारत की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित सड़क है खारदुंगला के पास लेह मनाली सड़क, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा, लेह मनाली सड़क। प्रसिद्ध वृंदावन गार्डन स्थित है, तो वृंदावन गार्डन मैसूर में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य तांबे का एक प्रमुख उत्पादक है? तो तांबे का प्रमुख उत्पादक राजस्थान है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से कोयले का सबसे बड़ा भंडार कहां पर है? तो कोयले का जो ऑप्शन दिए गए उसके अनुसार आपको लगाना है। ऑप्शन के अनुसार उड़ीसा में कोयले का सबसे बड़ा भंडार है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। पोंग बांध किस नदी पर बना है? तो पोंग बांध आपका रावी नदी पर बना है, ऑप्शन नंबर ए रावी नदी राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। चाय उत्पादन में भारत का स्थान कौन सा है? तो चाय उत्पादन में भारत का स्थान सबसे पहला है, ऑप्शन नंबर ए पहला स्थान है भारत का। कमेंट करके बताइए दूध के उत्पादन में किस देश का पहला स्थान है और भारत का कौन सा स्थान है दूध के उत्पादन में, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। शिकारी देवी अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो शिकारी देवी अभ्यारण्य आपका जो है वो हिमाचल प्रदेश में है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। भारत में मीठे पानी का सबसे बड़ा झील कौन सी है? तो मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है वुलर झील, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन भारत में स्थित हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है? तो हिमालय की सबसे ऊंची चोटी आपकी कंचनजंगा है, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा। भारत के किस राज्य की समुद्री तटरेखा सबसे लंबी है? गुजरात की सबसे लंबी समुद्री तटरेखा है, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। चाऊ किस राज्य का नृत्य है? तो उड़ीसा का नृत्य है चाऊ, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। किस केंद्र शासित प्रदेश की जनसंख्या न्यूनतम है? तो लक्षद्वीप की जनसंख्या सबसे न्यूनतम है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। किसी पिंड का भार अधिकतम कहां होगा? तो किसी पिंड का भार ध्रुवों पर अधिकतम होगा, ऑप्शन नंबर बी ध्रुवों पर अधिकतम होगा, राइट आंसर है। भारत में पाई जाने वाली खादर एवं बांगर किस प्रकार की मिट्टियां हैं? तो ये दोनों बांगर और खादर जो हैं वो जलोढ़ प्रकार की मिट्टियां हैं, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। यदि भारत में सुबह 11 बज रहे हैं तो लंदन ग्रीनविच में कितना बज रहा होगा? तो आपको बता दें ग्रीनविच में बजेगा सुबह के साढ़े पांच। भारत ग्रीनविच से प्लस साढ़े पांच जीएमटी आगे है, तो सुबह का साढ़े पांच बजेगा, ठीक है। ऑस्ट्रिया की राजधानी क्या है? तो ऑस्ट्रिया की राजधानी आपकी वियना है, option number B Vienna right answer है।
निम्न में से कौन रबी फसल नहीं है? तो आपकी गेहूं, चना, सरसों ये तीनों रबी फसल है। बाजरा रबी फसल नहीं है। गर्मी की ऋतु में तीव्र गर्मी और निम्न दाब के कारण विषुवत रेखा पार कर आने वाला मानसून कौन सा मानसून होता है? तो ये होता है आपका उत्तर पश्चिमी मानसून। ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। गंगा का उद्गम स्थान कहाँ है? तो गंगा का उद्गम स्थान आपका गौमुख है। ऑप्शन नंबर ए गौमुख यहां पर सही आंसर है इस प्रश्न के लिए, गंगा के उद्गम स्थान के लिए। तारे, किसी तारे की दूरी मापने के लिए प्रयुक्त यूनिट कौन सी होती है? तो प्रकाश वर्ष का यूज करते हैं ऑप्शन नंबर सी तारे की दूरी मापने के लिए। पोडोलॉजी किसके अध्ययन से संबंधित होता है? तो पोडोलॉजी में हम मिट्टी का अध्ययन करते हैं, ऑप्शन नंबर ए मिट्टी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो नर्मदा नदी पर स्थित है सरदार सरोवर परियोजना, option number C right answer है। और ये रहा आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन, बाल्टिक समुद्र को उत्तरी समुद्र से मिलाने वाली नहर कौन सी है? कमेंट बॉक्स में आपको इस प्रश्न का आंसर कमेंट करके बताना है। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा गया है, तो उम्मीद करता हूं आपसे इस प्रश्न का आंसर बनेगा। दोस्तों कल आपको सुबह छह बजे एक हजार प्रश्न का वीडियो मिलने वाला है, तो यदि आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एक हजार जीके आपको मिलेंगे सुपर फास्ट। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।